Hello Friends, आपका अपने ही चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ और यह अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे जो भी नया वीडियो बनाऊंगी वो आपको तुरंत ही प्रोवाइड हो जाएगा। तो दोस्तों देखते हैं इस वीडियो में क्या है। तो दोस्तों मैं एक बात कहना चाहूँगी कि विधि के विधान को नहीं बदला जा सकता। इस शीर्षक को मैं एक कहानी के माध्यम से आपके सामने पेश करना चाहूँगी कि विधि के विधान को नहीं बदला जा सकता। वो कैसे, एक कहानी में शॉर्ट रूप में आपको सुनाती हूँ तो आपको सेम पता लग जाएगा। यानी कि भगवान ने जो हमारा जीवन में फिक्स कर दिया है तो वो फिक्स ही रहता है, उसको हम बदल नहीं सकते। तो आपको मैं बताना चाहूँगी, एक बार भगवान विष्णु को गरुड़ जी अपनी पीठ पर बैठाकर कैलाश पर्वत पर ले जा रहे थे। तो जब कैलाश पर्वत पर गरुड़ जी ले जा रहे थे तो रास्ते में एक मकान पर उनको शादी वाला माहौल दिखाई दिया और उस माहौल में उनको दो बारातें खड़ी दिखाई दी। मतलब एक घर में एक ही मकान था, वहां पर दो बारातें खड़ी हुई थी दोस्तों। तो गरुड़ जी के दिमाग में एक बात आई कि भगवान जी एक बात आइए विष्णु जी आप, कि एक मकान में दो बारातें कैसे खड़ी हुई हैं? कन्या तो वहां एक है शादी के लिए, तो यहाँ पर दो बारातें कैसी हैं? यानी उस कन्या की शादी दो लोगों से होगी। तो भगवान विष्णु हल्के से मुस्कुराए और बोले, नहीं गरुड़ जी, शादी तो एक के साथ ही होगी, पर बारातें दो आई हैं। तो गरुड़ जी ने कहा ऐसा क्यों है, ये तो मुझे भी दिख रहा है कि यहाँ दो बारातें हैं। उन्होंने कहा इसलिए है कि एक बारात एक लड़के को, मतलब एक बारात के लड़के को लड़की की माँ ने पसंद किया है और एक बारात इसलिए आई है क्योंकि उस लड़के को उसके पिता ने पसंद किया है। लड़की यहाँ पर एक ही है, यानी एक पसंद है, एक लड़का जो पसंद है वो माता की पसंद है और एक लड़का पसंद है जो वो पिता की पसंद है। तो गरुड़ जी बोले कि महाराज फिर शादी किसके साथ होगी? विष्णु जी ने हंसकर कहा शादी उसी के साथ होगी जिसको मैंने लिख दिया, जिससे मैंने योग कर दिया उस लड़की का। तो गरुड़ जी बोले ऐसा थोड़ी ना होता है। तो महाराज जी आप ये बताएं कि मुझे तो बड़ा उत्सुकता हो रही है कि किसके साथ शादी होने वाली है। भगवान विष्णु ने कहा कि यह शादी माता जी द्वारा पसंद किए लड़के के साथ ही होगी। तो गरुड़ जी ने कहा कि ऐसा हो ही नहीं सकता, अगर पिता के साथ हो गई तो। तो भगवान विष्णु ने कहा कि देखते जाओ, मेरे लिखे हुए विधि के विधान को कोई नहीं बदल सकता, अभी आप आगे देखते जाओ। तो गरुड़ जी ने क्या किया दोस्तों, गरुड़ जी ने जाकर उनको कैलाश पर्वत पर छोड़ दिया और चुपचाप वहां से खिसक कर वो वहीं पर आ गए उस मकान के पास जहां पर शादी के लिए दो बारातें खड़ी हुई थी। अब गरुड़ जी ने दिमाग लगाया, क्योंकि गरुड़ जी को ये बात पता लग गई थी कि कि भगवान विष्णु ने माता द्वारा पसंद किए हुए लड़के के साथ शादी करने का विचार सोचा है। तो गरुड़ जी ने सोचा कि मैं अगर इस लड़के को गायब कर दूं तो विधि का विधान बदल जाएगा। तो उन्होंने दोस्तों क्या किया, उन्होंने जो दूल्हा बैठा था उसको एक टोकरी में रखकर और चुपचाप उठा ले गए और ये जाके एक समुद्र के टापू पर रख दिया जाके वहां पर, कि जब लड़का ही नहीं रहेगा तो माता द्वारा पसंद किए लड़के के साथ शादी कैसे होगी उस कन्या की, तो भगवान विष्णु का जो विधि का विधान है वो नहीं रहेगा। अब इधर क्या हुआ, मुहूर्त का टाइम आया शादी के। अब लड़की की माँ परेशान होने लगी, अरे दूल्हा कहाँ गया, दूल्हा कहाँ गया, अब मेरी लड़की की शादी कैसे होगी, क्योंकि बाहर जो बारात खड़ी थी वो पिता द्वारा पसंद किए लड़के की थी और वही लड़का था, और माता द्वारा पसंद किया गया लड़का गायब था। अब माता जी ने भी दिमाग लगा लिया, उन्होंने कहा कि मैं अपनी लड़की को एक टोकरी में बंद कर देती हूँ और उस टोकरी में क्या करूँगी, फल और फूल ऊपर रख दूंगी, फल फूल मिठाइयाँ रख दूंगी, जिससे मेरी लड़की दिखाई नहीं देगी। और फिर उन्होंने क्या किया, ऐसा ही किया, उन्होंने एक टोकरी ली और उसमें जो कन्या थी, मतलब अपनी बेटी थी, उसको सजाकर उसी टोकरी के अंदर रख दिया दोस्तों, ऊपर से फल फूल मिठाई रख दी और अपने समधी को फ़ोन कर दिया कि मैं अपनी लड़की को फल फूल मिठाई के साथ भेजूंगी, आपके साथ आप ले जाना और वहाँ जाके अपने बेटे के साथ शादी करा देना। इधर क्या हुआ, गरुड़ जी दोबारा आए। गरुड़ जी ने सोचा, अरे मैं दूल्हे को तो उठा लाया हूँ यहाँ, माता द्वारा पसंद किए लड़के को, लेकिन अगर इसको भूख लगेगी तो यहाँ खाने के लिए कुछ नहीं है। तो गरुड़ जी ने क्या किया, जो टोकरी में कन्या थी तो उसमें कन्या तो दिखाई नहीं दे रही थी उनको, उनको फल फूल मिठाई दिखाई दे रही थी। तो उस टोकरी को ले जाकर दोस्तों गरुड़ जी ने वो उस टापू पर रख दिया। वो इसलिए रख दिया क्योंकि उनके मन में उस टाइम ये चल रहा था कि यहाँ तो ये लड़का भूखा है, वहाँ सब मजे मार रहे होंगे, शादी में खाना पीना खा रहे होंगे, उनको ये थोड़ी ना पता था कि यहाँ तो विधि का विधान चल रहा है। अब उधर जो टापू पर जो वर बैठा था, यानी दूल्हा बैठा था, माता के द्वारा पसंद किया हुआ, उसको भूख लगी। उसने उस टोकरी को जैसे ही खोला खाने के लिए, क्योंकि उसमें फल फूल मिठाइयाँ दिखाई दे रही थी, देखता क्या है, उसमें तो दुल्हन सुंदर सी निकली। अब गरुड़ जी वहीं बैठे थे। गरुड़ जी ने कहा, हंसा विष्णु की तरफ देखकर, हाँ विष्णु जी, आपके विधि विधान को कोई नहीं बदल सकता। इसलिए नहीं बदल सकता क्योंकि ना चाहते हुए भी देखो सामने ये हो गया। मेरे मन में तो ये था कि ये दूल्हा जो है खाने पीने की चीज खाएगा, भूखा है, यहाँ तो दुल्हन ही निकल आई। अब गरुड़ जी ने वहाँ विधि विधान के साथ पुरोहित बनकर उन दोनों का विवाह करा दिया। तो दोस्तों ये देखो, ये कैसा विधि का विधान है कि गरुड़ जी ने खुद तोड़ने की कोशिश की भगवान विष्णु के विधि के विधान को, लेकिन वो नहीं तोड़ पाए और शादी उसी के साथ हुई जो माता द्वारा पसंद किया गया लड़का था। तो कहने का मतलब है दोस्तों, अगर परमात्मा ने हमारा जिसके साथ योग और संयोग बना दिया है उसी के साथ हमारी शादी होती है और जीवन में जो भी घटनाएं होती हैं वो भगवान के द्वारा रचित हुई हुई होती हैं, यानी भगवान पहले से उन घटनाओं को रच देते हैं, वही हमारे जीवन में होती रहती है, लेकिन हम उसको समझ नहीं पाते। यानी कि दोस्तों इस कहानी से यही शिक्षा मिलती है हमें कि विधि के विधान को नहीं बदला जाता है, मतलब विधि के विधान को नहीं पलट सकते। तो दोस्तों ये कहानी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।